आखिरकार अपने रसूख के चलते ग्रैंड माचल के संचालक जिला प्रशासन की कार्रवाई से बच गए। कलेक्टर ने संचालक पर रासुका जैसी कार्रवाई करने से इनकार कर दिया है। हालांकि अब प्रशासन शहर के बाहर चल रहे इस तरह के रेस्टोरेंट्स और ढाबों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करेगा। देखिए खास रिपोर्ट। ग्रैंड माचल के खिलाफ इंदौर जिला प्रशासन ने बड़ी जोर शोर के साथ कार्रवाई की थी, जिसे लेकर यह माना जा रहा था कि ग्रैंड माचल के संचालकों के खिलाफ रासुका जैसी कार्रवाई भी हो सकती है। लेकिन बताया जा रहा है कि संचालक प्रकाश राठौर ने अपने राजनीतिक पहुंच का इस्तेमाल करते हुए कार्रवाई को लगभग ठंडे बस्ते में डलवा दिया। इधर कलेक्टर मनीष सिंह ने कहा कि हमारा मकसद संक्रमण के फैलाव को रोकने के लिए प्रतिबंधात्मक कार्रवाई करना है, किसी के खिलाफ रासुका करना नहीं। कलेक्टर के अनुसार शहर के बाहरी हिस्से में इस तरह के कई और रेस्टोरेंट्स, ढाबे संचालित हो रहे हैं, जिनके खिलाफ इसी तरह की मुहिम चलाई जाएगी।
देखिए, हम लोगों ने जितने प्रतिबंध लगाए थे नगर निगम सीमा क्षेत्र में लगाए थे। महू नगर, महू भी नगरीय निकाय एरिया हम लोगों ने लिया था, कैंटोनमेंट एरिया उसमें। और ग्रामीण क्षेत्रों में जो ग्रैंड माचल का कल जो जानकारी मिली कि बहुत सारे लोग यहाँ इकट्ठा, उसको सील कराया। ग्रामीण क्षेत्र में ऐसे जितने भी केंद्र होंगे जो ग्रैंड माचल टाइप के हैं, फन एरियाज हैं, फन क्षेत्र हैं, उनको हम लोग बंद कराने की कार्रवाई करेंगे।
एक रासुका जैसी बात कही जा रही है।
ना, रासुका नहीं, हम लोग का फोकस है कोविड को रोकना, लोगों को बचाना, किसी व्यक्ति विशेष के खिलाफ कोई टारगेट करके हम लोग कार्रवाई नहीं करेंगे।
देखा जाए तो अब जिला प्रशासन द्वारा ग्रैंड माचल जैसे अन्य रेस्टोरेंट्स व ढाबों के खिलाफ भी मुहिम चलाई जाएगी। Bureau report, MP news, Indore.